Welcome to our YouTube channel competition math point. दोस्तों, हम लोगों ने SD Yadav book के त्रिकोणमिति को स्टार्ट किया था, जिसमें हम लोगों ने अंठावन नंबर प्रश्न तक देखा था। आज हम लोग इस वीडियो में उनसठ नंबर प्रश्न से देखेंगे। दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि आपको SD Yadav book का सोल्यूशन मिलता रहेगा। आप हमें Twitter और Instagram दोनों पे फॉलो कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से आप मुझे Twitter और Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। साथ ही आप इस बुक को प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इस बुक को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखेंगे उनसठ नंबर प्रश्न क्या कहता है। तो उनसठ नंबर प्रश्न स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ सूत्रों की आवश्यकता होगी। अगर आपको सूत्र पता है तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो मैं लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ देखिए साइन 90 माइनस थीटा जो लिखे हुए, ठीक है, तो क्या होता है ये सब आपको पता होना चाहिए। साइन 90 माइनस थीटा, थीटा, ठीक है, थीटा बराबर क्या होता है कॉस थीटा। फिर यहाँ पे लिख सकते हैं कॉस 90 माइनस थीटा क्या होगा साइन थीटा। चेंज कर रहे हैं, ठीक है। अगर ये होगा रहेगा ना, देखिए साइन 90 माइनस थीटा है ना, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं कॉस थीटा लिख सकते हैं। यहाँ कॉस 90 माइनस थीटा है तो क्या लिख सकते हैं साइन थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। तो यही लिखने का तरीका है। फिर tan 90 minus theta, tan 90 minus theta तो क्या होगा टेन बदलेगा कॉट में, कॉट थीटा। फिर कॉट 90 माइनस थीटा अगर हो, ठीक है, तो कॉट फिर किसमें बदलेगा टेन में। फिर होगा सेक 90 माइनस थीटा तो क्या होता है कॉसेक थीटा, ठीक है। फिर कॉसेक 90 माइनस थीटा अगर हो तो क्या होगा cosec 90 minus theta sec theta, ठीक है। ये हो गया 90 के लिए। अब हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं 180 के बारे में। अगर दे साइन 180 माइनस थीटा तो क्या होगा साइन थीटा ही होगा, ठीक है। साइन 180 माइनस थीटा क्या होता है साइन थीटा होता है। साइन 180 माइनस थीटा रहेगा तो क्या होगा साइन थीटा ही रहेगा। फिर कॉस 180 माइनस थीटा होगा तो क्या होगा माइनस में कॉस थीटा, माइनस में कॉस थीटा। आगे टेन 180 माइनस थीटा होगा तो क्या होगा माइनस में टेन थीटा, ठीक है। कॉट 180 माइनस थीटा होगा तो क्या लिख सकते हैं इसको माइनस में ही कॉट, कॉट थीटा।
ठीक है। फिर क्या होता है सेक, सेक 180 माइनस थीटा होगा तो क्या लिखेंगे, माइनस में ही सेक थीटा। और लास्ट होता है कॉसेक थीटा, कॉसेक 180 माइनस थीटा होगा तो क्या होगा, ये प्लस में होगा कॉस थीटा, कॉसेक थीटा, ठीक है। यानी कि सिर्फ साइन का वैल्यू साइन में ही होगा अगर 180 माइनस थीटा होगा, लेकिन साइन पॉजिटिव होगा और साइन का जस्ट अपोजिट जो होता है कॉसेक, ये पॉजिटिव होगा, बाकी बस सब निगेटिव में आएगा, ठीक है। तो इतना आपको फार्मूला इसके बाद का जो होता है उसको याद करने होंगे, बहुत ही आसान है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न पे। देखिए 59 साइन 90 माइनस ए इंटू में है कॉस 90 माइनस ए बट्टा में टेन ए है, ठीक है। तो हमको पता है कि साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, तो थीटा के जगह पे ए है तो ए लिखेंगे, और कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा। अब देखिए थीटा का वैल्यू ए है तो ए ही लिखेंगे, बार बार थीटा लिखा जाता है, और टेन थीटा है तो टेन थीटा, ठीक है। टेन थीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए cos A into sine A बट्टा में टेन को क्या लिखते हैं, टेन थीटा को लिख सकते हैं sine by cos, sine theta. अब बाई में कॉस थीटा लिखेंगे तो कॉस थीटा पलटी मारेगा तो ऊपर में चला जाएगा कॉस थीटा। देखिए साइन थीटा से साइन थीटा कट जाएगा, देखिए थीटा का वैल्यू ए है इसलिए ए होगा, ठीक है, हम बार बार थीटा ही लिखा रहा है, ठीक है। यहाँ कॉस थीटा यहाँ कॉस थीटा, तो दोनों को गुना होगा तो क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, थीटा नहीं ए होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। समझ रहे हैं, आगे बढ़ते हैं। अब समझिए सिक्सटी नंबर क्या है, कॉट फिफ्टी फोर बाई में tan thirty six degree plus tan twenty by में कॉट सेवेंटी। अब हम आपको बताए थे कि कॉट, देखिए कॉट नाइन्टी माइनस, अगर नाइन्टी में से इसको घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये टेन थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो कॉट को हम लिख सकते हैं ना cot ninety minus theta, ninety minus theta, theta का वैल्यू कितना है फिफ्टी फोर डिग्री, ठीक है, बट्टा में टेन थीटा तो टेन थीटा थर्टी डिग्री छत्तीस है, ठीक है। और देखिए पहले इसी का काम करते हैं, बाद में ये प्लस के इधर का काम करते हैं, ठीक है। तो कॉट नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, टेन थीटा। देखिए कॉट नाइन्टी माइनस थीटा, हम देखिए जो फार्मूला लिखवाए हैं याद नहीं कीजिएगा तो फिर नहीं बनेगा। Cot ninety minus theta tan theta. अब 90 में से देखिए थीटा का वैल्यू वहाँ एंगल था, एंगल नहीं घटा सकते थे, लेकिन यहाँ हमको थीटा का वैल्यू दे रखा है चौवन डिग्री, नब्बे में से चौवन घटाएंगे तो कितना आएगा छत्तीस डिग्री, बट्टा में टेन थर्टी सिक्स प्लस यहाँ टेन को अगर बदलेंगे कॉट में तो क्या हो जाएगा cot ninety minus theta, theta का वैल्यू बीस है, जैसे कि नब्बे माइनस में बीस यहाँ डालेंगे तो कितना होगा सत्तर, तो टेन बदलेगा कॉट में तो कॉट सत्तर और नीचे में भी कॉट सत्तर है, टेन छत्तीस से टेन छत्तीस, कॉट सत्तर कॉट सत्तर, इधर एक बार इधर एक बार, एक और एक कितना हो गया दो, राइट आंसर ए नंबर। आगे बढ़ते हैं, देखिए सिक्सटी वन अब डायरेक्ट हम लोग बदलेंगे, सेक को क्या करेंगे, कॉसेक, ठीक है। अगर नब्बे में से सैंतीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तिरपन। अब बट्टा में कॉसेक तिरपन तो है ही है, कोई एक ही को चेंज करेंगे, ठीक है, दोनों को चेंज नहीं करेंगे। साइन को बदलेंगे कॉस में, नाइन्टी माइनस थीटा होता है, सौ में से बयालीस, सॉरी नब्बे में से बयालीस घटेगा तो अड़तालीस आएगा, बट्टा में कॉस अड़तालीस तो है ही है। इससे ये कटेगा, इससे ये कटेगा, तो एक और एक मिलकर दो हो जाएगा यहाँ भी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए बासठ, थ्री साइन फाइव, देखिए यहाँ पे आप समझने वाली बात है, थोड़ा सा देखिए, थ्री इंटू में साइन, साइन को अगर नाइन्टी माइनस थीटा करेंगे, ठीक है, साइन नाइन्टी माइनस थीटा, देखिए थर्टी फाइव है तो थर्टी फाइव बट्टा में कॉस फिफ्टी फाइव है तो फिफ्टी फाइव ही रहने दीजिए, माइनस टू कॉस को लिख सकते हैं नाइन्टी माइनस थीटा, थीटा का वैल्यू फोर्टी थ्री है, बाई में sine forty five forty seven है तो फोर्टी सेवन है। देखिए थ्री तो three, sine ninety minus theta क्या होता है, कॉस थीटा, तो नब्बे में से पैंतीस घटेगा तो पचपन आएगा, ठीक है, बट्टा में कॉस पचपन है, कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाता है, साइन थीटा, अगर नब्बे में से तैंतालीस घटेगा तो कितना आएगा, सैंतालीस, अब बट्टा में साइन सैंतालीस, सैंतालीस से सैंतालीस, पचपन से पचपन, तीन में से दो जाएगा तो कितना बचा, एक। सो राइट आंसर क्या हो गया, एक, ऑप्शन में देखिए ए नंबर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, sixty three tan twenty three, sorry bracket लग गया, minus cot sixty seven plus sine twenty five minus cos sixty five. देखिए टेन बदलेंगे कॉट में, ठीक है, टेन बदलेगा कॉट में, कॉट बदलेगा टेन में, साइन बदलेगा कॉस में, कॉस बदलेगा साइन में। तो हम क्या बोले थे कि कोई एक ही टर्म को बदलेंगे, अगर टेन बदलेंगे तो कॉट नहीं, कॉट साइन बदलेंगे तो कॉस नहीं, ठीक है। तो टेन को बदलते हैं तो कॉट में, तो कॉट नाइन्टी माइनस ट्वेंटी थ्री होगा, नाइन्टी माइनस थीटा, तो नब्बे में से तेईस घटेगा तो कितना बचेगा, सड़सठ, अब माइनस में कॉट सड़सठ है, प्लस यहाँ पे साइन को बदलेंगे कॉस में तो कॉस नब्बे में से पच्चीस घटाएंगे तो पैंसठ, और माइनस में कॉस पैंसठ। देखिए यहाँ माइनस में, यहाँ प्लस में, ये माइनस में, ये प्लस में, कट गया सब, सब के सब कट गया तो बचा क्या, zero. So right answer D number, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सिक्सटी फोर देखेंगे, टू टेन फिफ्टी थ्री को क्या लिख सकते हैं, नाइन्टी माइनस थीटा करते हैं, फिफ्टी थ्री बाई में कॉट को जस का तस रहने देंगे, थर्टी सेवन है तो थर्टी सेवन, टेन को बदलेंगे फिर कॉट में तो नाइन्टी माइनस में ट्वेंटी, और नीचे में कॉट सेवेंटी है तो सेवेंटी ही रहने देंगे। देखिए two into tan ninety minus theta क्या होता है, कॉट थीटा, लेकिन कॉट थीटा का वैल्यू यहाँ पे घटाएंगे तब आएगा, नब्बे में से तिरपन जाएगा तो कितना बचेगा, घटाकर कितना आएगा, सैंतीस, अब बट्टा में कॉट सैंतीस माइनस यहाँ नब्बे में से बीस घटेगा तो कॉट सत्तर बट्टा कॉट सत्तर, इससे ये कटा एक बार में, इधर ये कटा एक बार में, दो में से एक जाएगा तो कितना बचेगा एक, इधर दो और इधर एक तो एक ही बचेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सिक्सटी फाइव, साइन को बदलेंगे कॉस में, कॉस नाइन्टी माइनस ट्वेंटी नाइन, अब बट्टा में जो ऐसे है कॉस नीचे वाला उसको उसी प्रकार लिखते हैं, प्लस साइन को बदलेंगे नाइन्टी माइनस सिक्सटी टू बट्टा में कॉस है तो कॉस से रहने देंगे ट्वेंटी, देखिए यहाँ पे साइन था, ठीक है, sine cos twenty eight plus tan को बदलेंगे तो टेन नाइन्टी माइनस में ट्वेंटी सेवन, अब बट्टा में कॉट है तो कॉट सिक्सटी थ्री, ठीक है। अब देखिए साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है कॉस थीटा, अब नब्बे में से उनतीस घटेगा तो इकसठ आएगा, बट्टा में कॉस इकसठ है। साइन नाइन्टी माइनस थीटा होता है कॉस थीटा, नब्बे में से बासठ घटेगा तो अट्ठाईस आएगा, नीचे में कितना है कॉस अट्ठाईस है। फिर plus tan ninety minus theta है तो क्या होगा कॉट थीटा, नब्बे में से सत्ताईस जाएगा तो तिरसठ, बट्टा में कॉट तिरसठ है तो तिरसठ, इधर से ये, इधर से ये, इधर से ये, एक एक एक, तो कितना हो जाएगा एक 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 तीन, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, sixty six cos square twenty five को क्या लिख सकते हैं, देखिए कॉस स्क्वायर ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं नाइन्टी में से घटाकर, ठीक है, तो क्या लिखेंगे ninety minus twenty five plus, देखिए ऊपर एक हम कह रहे हैं कि एक ही चीज़ को घटाइए चाहे बढ़ाइए, ऊपर वाले को फिर जस का तस रहने देते हैं, ठीक है। कॉस स्क्वायर सिक्सटी फाइव है तो सिक्सटी फाइव बट्टा में साइन को चेंज कर लेते, नहीं तो साइन को रहने देते हैं, sine square twenty seven plus इस साइन को चेंज करते हैं, sine square ninety minus theta यानी कि इतना, कॉस स्क्वायर नब्बे में से पच्चीस घटेगा तो कितना बचेगा, तो यहाँ पे तो फिर नाइन्टी माइनस थीटा है तो साइन थीटा तो होगा, लेकिन स्क्वायर में तो स्क्वायर में होगा, नब्बे में से पच्चीस जाएगा तो कितना बचेगा पैंसठ, ठीक है, और प्लस यहाँ कॉस स्क्वायर है पैंसठ, ठीक है, बट्टा में sine square twenty seven, sine square twenty seven plus है तो प्लस साइन स्क्वायर नब्बे में से तिरसठ घटेगा तो कॉस स्क्वायर नब्बे में से तिरसठ तो ट्वेंटी सेवन। अब देखिए sine square theta plus cos square theta, theta दोनों सेम है, ठीक है, तो sine square theta plus cos square theta होता है वन बट्टा में sine square theta plus cos square theta भी होता है वन, तो वन बाई वन कितना होगा वन ने होगा, so right answer D number, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सिक्सटी सेवन साइन दस बट्टा कॉस अस्सी प्लस सेक इकतीस इंटू साइन फिफ्टी नाइन का मान। तो देखिए साइन को हम लोग बदलते हैं कॉस में, तो कॉस नब्बे में से दस घटाएंगे तो अस्सी हो जाएगा, अब बट्टा में कॉस अस्सी तो है ही है, प्लस सेक को बदलते हैं किसमें, देखिए अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको अब दिमाग लगाने वाली बात आती जाएगी, ठीक है। तो सेक किस में बदलेगा, कॉसेक में, सेक किस में बदलेगा, कॉसेक में। तो सेक का क्या होता है, देखिए sec 90 minus theta, theta का वैल्यू कितना है थर्टी वन इंटू में साइन फिफ्टी नाइन, कॉस से ये कॉस कट गया यानी कि इधर आ गया एक, ठीक है, इधर एक आ गया plus sec 90 minus theta क्या होता है, कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा, ठीक है। नब्बे में से इकतीस जाएगा तो कितना बचेगा फिफ्टी नाइन इंटू में साइन फिफ्टी नाइन। अब आपको देखिए अब तो होता भी है, आप फार्मूला अगर आपको पता होगा तो sine theta into cosec theta बराबर वन होता है, ठीक है, sine theta into cosec theta बराबर वन होता है, ठीक है। अगर नहीं पता है तो जाने दीजिए, ठीक है, वन प्लस। अब देखिए कॉस को हम लोग साइन के रूप में क्या लिख सकते हैं, वन बाई कॉस, कॉसेक को साइन के रूप में क्या लिख सकते हैं, one by sine fifty nine, ठीक है। कॉस को अगर साइन में चेंज करेंगे तो वन बाई करके और जस्ट ये उसका कॉसेक का उल्टा क्या आता है वन बाई साइन, या फिर साइन का उल्टा क्या आता है वन बाई कॉसेक, और यहाँ पे क्या है साइन फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन से फिफ्टी नाइन ये कट गया, ठीक है। तो यहाँ भी देखिए एक आया ना, तो यही चीज़ है sine theta into cos theta, या फिर यहाँ से हम लोग अगर साइन थीटा निकालेंगे तो ठीक है, ये कॉसेक इधर आएगा तो वन बाई क्या हो जाएगा कॉसेक थीटा। यही चीज़ है कि हम लोग साइन को लिख सकते हैं वन बाई कॉसेक या कॉसेक को लिख सकते हैं वन बाई साइन। तो यहाँ कट गया वन बार में वन और वन कितना हो जाएगा टू, बी नंबर। आगे बढ़ते हैं सिक्सटी एट, साइन पैंतीस इंटू कॉस फिफ्टीन, देखिए साइन को कॉस में बदल लेते हैं, ठीक है, तो cos ninety minus thirty five तो कितना आएगा फिफ्टी फाइव इंटू में कॉस फिफ्टी फाइव ही है प्लस कॉस पैंतीस इंटू साइन पैंतीस, तो साइन को बदलें कॉस को बदलेंगे साइन में तो साइन थर्टी नाइन्टी में से पैंतीस घटेगा तो कितना बचेगा फिफ्टी फाइव इंटू में साइन फिफ्टी फाइव है ही। देखिए दोनों गुना में है, जैसे कि एक गुना ए होता है तो क्या लिख सकते हैं हम इसको ए स्क्वायर, तो यहाँ भी cos fifteen five into cos fifty five तो क्या लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर फिफ्टी फाइव, यहाँ साइन है तो क्या लिख सकते हैं sine square fifty five. Sine square theta plus cos square theta क्या होता है वन, आपको फॉर्मूला याद होगा sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है। थीटा दोनों में सेम है पचपन पचपन तो क्या हो जाएगा वन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सिक्सटी नाइन साइन तीन सौ तीस इंटू में टेन चार सौ पंचानवे इंटू में कॉसेक्ट एक सौ पचास बट्टा में है टेन एक सौ बीस, ठीक है, का मान बताना है। तो अब चलिए, अब हम लोग जो आएंगे, हम लोग जो बनाएंगे उसमें समझेंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों, साइन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पे अब हमको आ गया है साइन 360 डिग्री का मान लेना होगा, 360 माइनस थीटा बराबर क्या होगा यहाँ पे, देखिए साइन 360 माइनस थीटा होता है माइनस साइन थीटा, ठीक है, ये पता होनी चाहिए। साइन 360 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए साइन को क्या लिख सकते हैं, साइन 330 को क्या लिख सकते हैं, 360, अब माइनस में थीटा का वैल्यू कितना दिए हुए 330, ठीक है, इंटू में टेन को क्या लिख सकते हैं, टेन चार सौ पंचानवे को किस प्रकार लिख सकते हैं, चार सौ पंचानवे को हम लोग 360 में कुछ जोड़ कर लिख सकते हैं, कुछ जोड़ कर, ठीक है। तो क्या लिख सकते हैं, 360 प्लस में कितना अधिक है 360 से, ये ये कितना अधिक है 360 से, तो देखिए ये चला जाएगा 300, 100, 400, 135, ठीक है, ये 135 अधिक है। बट्टा में जो है सो लिखिए, टेन एक सौ बीस है तो 120, ठीक है। और यहाँ पे कॉसेक को क्या लिख सकते हैं, देखिए इसको भी बाद में लिखेंगे, यहाँ जगह के कारण छोड़ देते इतना ही, ठीक है। आगे देखिए साइन नाइन्टी तीन सौ साठ माइनस थीटा, देखिए साइन तीन सौ साठ माइनस थीटा को क्या कहते हैं, माइनस साइन थीटा होगा, माइनस लगेगा, साइन रहेगा लेकिन घटाकर लिखेंगे थीटा, 360 में से 330 जाएगा तो कितना आएगा 30 डिग्री, ठीक है, इंटू में टेन तीन सौ साठ प्लस थीटा क्या होता है, टेन थीटा ही होता है, ठीक है। तो टेन कितना हो जाएगा, देखिए टेन तीन सौ साठ प्लस थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है, टेन तीन सौ साठ प्लस थीटा यानी कि टेन थीटा, और टेन थीटा क्या आएगा प्लस में, तो यहाँ पे प्लस में ही होगा, लेकिन टेन का वैल्यू कितना हो जाएगा 135 डिग्री, ठीक है, इंटू में नीचे वाले को अगर हम लोग टेन को चेंज करेंगे तो टेन, इसको क्या लिख सकते हैं, 180 माइनस थीटा कर सकते हैं, 180 माइनस थीटा 120, 180 माइनस थीटा, और इंटू में यहाँ कॉसेक था, कॉसेक 50 था ना, तो कॉसेक 50 को भी लिख सकते हैं, कॉसेक 180 माइनस 150 थीटा, ठीक है। अब देखिए माइनस साइन थीटा का वैल्यू कितना होता है वन बाई टू, तो माइनस में हो जाएगा वन बाई टू। टेन एक सौ पैंतीस का वैल्यू कितना होता है, टेन एक सौ पैंतीस का वैल्यू कितना होता है, तो 45 का जस्ट अपोजिट होगा लेकिन माइनस लगेगा, ठीक है। टेन पैंतालीस का जस्ट अपोजिट, टेन पैंतालीस का एक होता है तो टेन एक सौ पैंतीस का भी एक होगा लेकिन माइनस लगकर आएगा, ठीक है, क्योंकि साइन और कॉस का साइन और कॉसेक का छोड़कर बाकी बात जो भी होता है 180 से ऊपर वाला, 90 से ऊपर वाला वो माइनस में आएगा, ठीक है। इंटू देखिए कॉसेक 180 माइनस थीटा जो होता है क्या होता है, कॉसेक थीटा होता है, ये प्लस में आएगा, ठीक है। तो यह क्या हो जाएगा, कॉसेक थीटा का वैल्यू कितना जाएगा, 150 में से 130 जाएगा तो 150, 180 में से 150 जाएगा तो 30। अब बट्टा में जो है सो लिखेंगे टेन एक सौ अस्सी माइनस एक सौ बीस यानी कि क्या होता है माइनस में टेन मैंने क्या बोला था, 180 से ऊपर जाएगा तो साइन और कॉसेक का मान जस का तस रहेगा, लेकिन बाकी बात जो भी होगा टेन कॉट कॉसेक सेक उसका मान माइनस में आएगा। 180 में से 60 120 जाएगा तो कितना आएगा, 60 डिग्री। अभी एक बार और लिखना होगा, माइनस में एक बट्टा दो गुना में माइनस में वन है गुना में कॉस थर्टी का मान क्या होता है, कॉस थर्टी का मान होता है one by sorry tan sine thirty होता है वन बाई टू, तो कॉस थर्टी सीधा टू हो जाएगा, ठीक है, टू। और बट्टा में कितना है, टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी कितना होता है माइनस में, सॉरी रूट थ्री होता है तो रूट थ्री माइनस में होगा, हो गया। चलिए ये माइनस से माइनस कट गया, दो से ये दो कट गया, तो यहाँ पे एक माइनस बचा हुआ है, बट्टा में रूट थ्री बचा हुआ है, तो माइनस में एक बट्टा रूट थ्री होना चाहिए राइट आंसर, माइनस में एक बट्टा रूट थ्री, ठीक है। समझ रहे होंगे प्रश्न को। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए सत्तर, इसमें भी उसी प्रकार है, कॉस 135 को क्या लिख सकते हैं, 180 माइनस एक सौ पैंतीस, ठीक है, इंटू में साइन 210 को क्या लिख सकते हैं, 180 प्लस में कुछ लिख सकते हैं, 210 को 180 और कितना हो जाएगा 30, 180 30 210 होता है, ठीक है, इंटू में कॉस, कॉस को क्या लिख सकते हैं, 180 माइनस में 150 बट्टा में साइन 270 को क्या लिख सकते हैं, तो 180 और कितना लिख सकते हैं, 90, 180 प्लस 90 लिख सकते हैं, इंटू में कॉस 315 को क्या लिख सकते हैं, तीन सौ अस्सी, तीन सौ साठ, सॉरी तीन सौ साठ माइनस तीन सौ पंद्रह, ठीक है, इतना समझ गए। चलिए अगर कॉस 180 माइनस में 135 घटाएंगे तो कितना, अच्छा दोस्तों हम एक चीज़ हमको तो पता था कि कॉस 135 का वैल्यू तो हमको पता है, कॉस 135 का वैल्यू क्या होता है, तो कॉस 60 का जो होगा वो 135 का वैल्यू नहीं, कॉस 45 का जो वैल्यू होगा, ठीक है, कॉस 45 का वैल्यू क्या होता है वन बाई टू, तो यहाँ माइनस में सिर्फ होगा वन बाई रूट टू, ठीक है, कॉस 45 का जो होता है वही माइनस में होगा, ठीक है। साइन 180 प्लस थीटा, ठीक है, साइन एक सौ प्लस अस्सी थीटा होता है ना, माइनस में साइन थीटा होता है, माइनस में साइन थीटा, साइन थर्टी का मान कितना हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है, ये गुना में है तो गुना में, इंटू में कॉस 150 का वैल्यू भी हमको पता है, ठीक है, यहाँ पे ये भी करने की जरूरत नहीं थी, ठीक है, कॉस 150 का वैल्यू कितना होता है माइनस में होता है, ठीक है, कितना आता है माइनस में, माइनस में थर्टी डिग्री का मान जो होगा वो कॉस 150 डिग्री का मान होगा, ठीक है, तो कॉस थर्टी का वैल्यू कितना होता है वन बाई टू, वही वैल्यू होगा one by sorry root under three by two होता है, root under three by two, ठीक है, हो गया ऊपर का काम खत्म। साइन 180 प्लस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होगा लेकिन माइनस में आएगा, ठीक है, माइनस में साइन नब्बे, नब्बे का मान क्या होता है एक इंटू में कॉस 360 माइनस तीन सौ पंद्रह, ठीक है, कॉस 360 माइनस तीन सौ पंद्रह तो कितना आएगा, देखिए कॉस 360 माइनस थीटा होगा साइन थीटा, ठीक है, और साइन कितना डिग्री का मान होगा, 360 में से 15 घटेगा तो 45 डिग्री का मान होगा, ठीक है, हो गया। अब इसको सॉल्व करते देखिए, ऊपर में क्या है, एक एक और रूट थ्री, तो रूट थ्री ये होगा, अब माइनस है तो माइनस है, दो दूना चार, चार, चार को रूट टू से तो रूट टू, बट्टा में क्या है, माइनस में है, ठीक है, और क्या हो जाएगा, साइन 45 का मान क्या होता है, वन बाई रूट टू। अगर इसको हम लोग सॉल्व करें तो माइनस में root under three by four root two, और ये रूट टू ऊपर जाएगा, अब माइनस में वन है तो नीचे आएगा, माइनस से माइनस कट गया, रूट टू से रूट टू कट गया, यानी कि क्या बचता है, root under three by four. देखिए ऑप्शन में B number root under three by four, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए इकहत्तर क्या कहता है, साइन एक सौ पैंतीस इंटू कॉस दो सौ पच्चीस इंटू साइन ग्यारह सौ पच्चीस बट्टा में टेन एक सौ पैंतीस इंटू साइन तीन सौ पंद्रह। तो देखिए दोस्तों, हम लोगों ने साइन नब्बे माइनस थीटा, कॉस साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा ये सब पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा तीन सौ दो सौ सत्तर प्लस वाला माइनस वाला देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि प्रश्न बनाने में आसानी होगी, ठीक है। क्योंकि देखिए अब एक होगा साइन, सॉरी साइन, देखिए प्रश्न समझ लीजिए, 180 प्लस थीटा होगा तो क्या होगा, माइनस में साइन थीटा, ठीक है। अगर कॉस 180 प्लस थीटा होगा तो क्या होगा, माइनस में कॉस थीटा। फिर क्या होगा, कॉस के बाद सेक, ठीक है, सेक 180 प्लस थीटा होगा तो क्या लिखेंगे, आ, क्या लिखेंगे, माइनस में ही सेक थीटा, ठीक है। और कॉसेक 180 प्लस थीटा होगा तो क्या लिखेंगे, माइनस में कॉसेक थीटा, ठीक है। फिर कॉट का टेन का, इसमें सिर्फ एक कॉट और टेन जो होगा पॉजिटिव होगा, कॉट 180 प्लस थीटा होगा तो क्या होगा, टेन कॉटे थीटा होगा, ठीक है। और टेन 180 प्लस थीटा होगा तो क्या होगा, टेन थीटा होगा, ठीक है। तो इतना ये चीज़ आपको याद हो जाना चाहिए, ये पॉजिटिव। अब दूसरा बताते हैं, साइन 270 माइनस थीटा होगा तो क्या लिखेंगे, साइन 270 माइनस थीटा को क्या लिखेंगे, माइनस कॉस थीटा, ठीक है। फिर कॉस 270 माइनस थीटा को क्या लिखेंगे, माइनस में साइन थीटा। फिर आएगा किसमें, टेन में, टेन 270 माइनस थीटा को क्या लिखेंगे, कॉट थीटा, ठीक है। फिर कॉट 270 माइनस थीटा को क्या लिखेंगे, टेन थीटा। ये टेन और कॉट ही पॉजिटिव होगा, ठीक है, इसमें बाकी बात सब निगेटिव होगा। फिर सेक थीटा, सेक 270 माइनस थीटा क्या होगा, माइनस में कॉसेक थीटा।
और कॉसेक 270 माइनस थीटा क्या होगा, माइनस में सेक थीटा, ठीक है। ये हुआ 180 प्लस 270 माइनस, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, एक और 300 वाला देख लेते हैं, 360 वाला, ठीक है। उसके बाद ज़्यादा फार्मूला भी याद करना। देखिए साइन 360 माइनस थीटा अगर हो तो क्या लिखेंगे, साइन 360 माइनस थीटा माइनस में साइन थीटा। फिर कॉस साइन 360 माइनस थीटा क्या हो गया, साइन थीटा माइनस में कॉस 360 माइनस थीटा होगा तो क्या होगा, यहाँ पे प्लस में ये होगा सिर्फ कॉस थीटा, ठीक है, बाकी बात सब माइनस में होगा। फिर टेन 360 माइनस थीटा होगा तो माइनस में टेन थीटा। कॉट 360 माइनस थीटा होगा तो माइनस में कॉट थीटा, ठीक है। कॉट के बाद टेन हो गया, देखिए टेन कॉट, फिर क्या लिखेंगे, हाँ सेक, सेक 360 माइनस थीटा होगा तो माइनस में सेक थीटा होगा, और कॉसेक 360 माइनस थीटा होगा तो ये कॉसेक प्लस में होगा थीटा, ठीक है। ये 360 माइनस वाला था, अब एक प्लस वाला देख लेते हैं। अगर साइन 360 प्लस थीटा होगा तो 360 प्लस थीटा होगा तो क्या होगा, प्लस में साइन थीटा, ठीक है। फिर कॉस 360 प्लस थीटा होगा तो ये भी क्या होगा, प्लस में कॉस थीटा, ठीक है। मतलब 360 का प्लस जो भी होगा वो सब प्लस में होगा। फिर टेन 360 प्लस थीटा क्या होगा, टेन थीटा। कॉट 360 प्लस थीटा क्या होगा, कॉट थीटा। सेक 360 प्लस थीटा क्या होगा, सेक थीटा। और फिर कॉसेक 360 प्लस थीटा क्या होगा, कॉसेक थीटा, ठीक है। तो ये इतना आप लोग याद कर लीजिए क्योंकि क्वाड्रेंट आपको याद होने चाहिए। चलिए चलिए देखते हैं इकहत्तर नंबर अब कैसे बनेगा। तो इकहत्तर देखिए, साइन 135 का वैल्यू हमको पता है, ठीक है। साइन 135 किसका होगा, साइन 45 का जो होगा वही होगा। साइन 135 साइन 45 का वैल्यू, साइन 45 कितना होता है, root under two, one by two, root one by two, one by root two sorry, into में कॉस 225 का वैल्यू नहीं पता है तो कॉस 225 को हमको निकालना होगा। तो कॉस 225 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 180 प्लस थीटा लिख सकते हैं। 180 कितना जोड़ेंगे तो 225 हो जाएगा, तो 45 जोड़ेंगे तो 225 हो जाएगा, इंटू में साइन। अब देखिए 1125 है, अब यहाँ पे सोचने वाली बात है 1125 है तो 1125 को हम लोग कितना लिख सकते हैं, थ्री गुना में 360, यानी आप प्लस में इसमें कुछ और ऐड करेंगे थीटा का वैल्यू। देखिए 360 गुना में थ्री कितना हो जाएगा, जीरो तीन तिहाई छः तिरी अट्ठारह, तीन तिहाई नौ और एक दस, दस सौ अस्सी। अगर ग्यारह सौ पच्चीस घटा लेंगे तो जो बचेगा उतना थीटा का वैल्यू और होगा, पाँच में से जीरो जाएगा तो पाँच, बारह में से आठ जाएगा चार, ये कट गए ये कट गए, यानी कि पैंतालीस डिग्री, इसमें पैंतालीस और ऐड कर देंगे, ठीक है।
समझ रहे होंगे ना। तो हो गया कितना, थ्री इंटू में तीन सौ साठ प्लस पैंतालीस डिग्री, ठीक है। नीचे वाले का टेन एक सौ पैंतीस का वैल्यू हमको पता है कि कितना होता है, बुक में भी दिए हुए हैं, आप लोग याद कर लीजिएगा। तो टेन एक सौ पैंतीस का वैल्यू होगा जस्ट उसका अपोजिट किसका, टेन पैंतालीस का, टेन पैंतालीस वन होता है, लेकिन यहाँ माइनस लगेगा, ठीक है। इंटू में साइन तीन सौ पंद्रह का वैल्यू क्या लिख सकते हैं, तो साइन तीन सौ पंद्रह को क्या लिख सकते हैं, दो सौ सत्तर प्लस थीटा लिख सकते हैं, दो सौ सत्तर प्लस थीटा, या फिर लिख सकते हैं तीन सौ, दो सौ सत्रह प्लस थीटा लिखेंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, दो सौ सत्तर प्लस थीटा, दो सौ सत्तर प्लस थीटा हो गया, सॉरी थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, तीस और पैंतालीस हो जाएगा यहाँ, क्योंकि दो सौ सत्तर में पैंतालीस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ पंद्रह। वन बाई रूट टू तो one by root two into में कॉस, देखिए कॉस एक सौ अस्सी प्लस थीटा को हम लोग क्या लिखते थे, माइनस में कॉस थीटा, यहाँ आएगा माइनस में कॉस थीटा, थीटा का वैल्यू पैंतालीस, पैंतालीस का वैल्यू कितना होता है one by root two into में साइन। अब देखिए यहाँ पे सोचने वाली बात है कि क्या होगा, देखिए तीन सौ साठ इंटू में थ्री है, यानी कि तीसर का राउंड घूमेगा उस, ठीक है, और साइन पैंतालीस डिग्री है तो कि, किस क्वाड्रेंट में जाएगा, तो ये जाएगा आपको या तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा, ठीक है, हो सकता है तो, तो साइन पैंतालीस का वैल्यू कितना होगा वन बाई टू, साइन पैंतालीस का वैल्यू कितना होता है वन बाई टू, ठीक है, बट्टा है तो बट्टा, माइनस एक तो माइनस एक। साइन दो सौ सत्तर प्लस थीटा क्या होता है, देखिए साइन दो सौ सत्तर प्लस थीटा क्या होता है, साइन दो सौ सत्तर प्लस थीटा क्या होता है, आपको फॉर्मूले पते हैं। साइन दो सौ सत्तर प्लस थीटा होता है माइनस में कॉस थीटा, ठीक है, माइनस में कॉस थीटा, तो माइनस में होगा और कॉस तो आएगा ही आएगा। थीटा का वैल्यू फोर्टी फाइव होगा, थीटा का वैल्यू फोर्टी फाइव मतलब कितना वन बाई रूट टू, ठीक है, इसको सॉल्व कीजिए। देखिए नीचे में रूट टू है, रूट टू है तो ऊपर में क्या हो जाएगा, नीचे में दो और root two root two two दो दूना चार, अब माइनस है तो माइनस। यहाँ पे देखिए कॉस का वैल्यू तो डाल दिए, माइनस माइनस कितना होता है प्लस, और कितना हो जाएगा वन बाई रूट टू, तो रूट टू ऊपर जाएगा और वन नीचे आएगा, ठीक है। यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, तो ये तो प्लस हो जाएगा, यानी कि रूट टू अपॉन में फोर, रूट टू अपॉन में फोर नहीं है तो रेशनलाइज कर लेते हैं, रूट टू से ऊपर भी गुना, रूट टू से नीचे भी गुना, ठीक है। तो ऊपर में क्या हो जाएगा टू, सीधा टू हो जाएगा, नीचे में क्या हो जाएगा फोर रूट टू, टू से ये टू बार में कट जाएगा, यानी कि one by two root two होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए one by two root two कहाँ है, नहीं है ऑप्शन में, कहाँ मिस्टेक हुई, चलिए देख लेते हैं। साइन थ्री इंटू साइन पैंतालीस का वैल्यू होता है one by sorry one by root two, ठीक है, वन बाई रूट टू, यानी कि यहाँ पे अब इसको सॉल्व, नीचे में तीनों में रूट है तो क्या हो जाएगा माइनस में वन बाई में टू रूट टू हो जाएगा, ठीक है। अब बट्टा में क्या है वन बाई रूट टू है तो रूट टू ऊपर जाएगा, बट्टा में वन है तो वन नीचे रहेगा, रूट टू से रूट रूट टू कटेगा तो क्या हो जाएगा माइनस में one by two, sorry answer क्या आएगा वन बाई टू माइनस में। अब देखिए माइनस में one by two B number, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, ठीक है, क्योंकि आगे जो भी प्रश्न है इसी सब टाइप के प्रश्न है तो फार्मूले आपको याद होने चाहिए।
ठीक है, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।